नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह कृषि फसलों में क्या कारोबार देखने मिल सकता है। तो शुरुआत करते हैं इस बार आ, मसाला कॉम्प्लेक्स से। हमने देखा कि जीरे में अच्छी और शानदार तेज़ी दिखाई दी, जहां पर हमने पिछले सप्ताह में 22,000 से 22,200 तक के लक्ष्य की बात की थी तो वो हासिल होता हुआ दिखा और 22,000 के करीब ही जून वायदा ने कहीं ना कहीं क्लोज दिया है। तो जो एक पहला लक्ष्य था वो हासिल हो चुका है और ऐसा लगता है अब एक करेक्शन आने वाले कुछ दिनों में आ सकती है, जहां पर हमें 21,600 से 21,650 तक के स्तर देखने मिलेंगे। लेकिन अगर मैं मीडियम टर्म की बात करूँ यानी दो से तीन हफ्तों की, तो ऐसा लगता है कि ये जो करंट रिकवरी या तेज़ी कहा जा सकता है वो 22,600 तक ओवरऑल एक्सटेंड हो सकती है। तो मैं अब भी डिप पे बाइंग की सलाह देना चाहूँगा, लेकिन एक डिप जो है या एक करेक्शन जो है वो 21,650 तक दिखाई दे सकती है। वहीं हमने धनिया में भी देखा कि 12,000 के करीब के लेवल दिखाई दिए। हालांकि हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन करीबन डेढ़ सौ से पौने दो सौ रुपये की गिरावट के साथ ग्यारह हज़ार आठ सौ के करीब की क्लोजिंग आई है। फ़िलहाल एक मिला जुला कारोबार हमें धनिया में देखने मिल सकता है, लेकिन जो एक मीडियम टर्म पुश रहेगा या एक व्यू रहेगा वो ऊपर की तरफ होगा और ऐसा लगता है कि 11,500 के फ़िलहाल नीचे प्राइजेस जाना मुश्किल है और अपसाइड में 12,350 से 12,400 तक का दो हफ्तों का व्यू लेके चला जा सकता है। लेकिन अगले हफ्ते एक दायरे में कारोबार हो सकता है जहां पर ग्यारह हज़ार आठ सौ से लेकर करीबन 12,100 का एक दायरा बना रहेगा और इसी दायरे में प्राइसेस जो हैं वो ट्रेड करेंगे। जहां पर आ, मसाला कॉम्प्लेक्स में वीकनेस दिखाई दे रही है, हल्की सी प्राइसेस में कमज़ोरी दिखाई दे रही है, वो है हल्दी। हल्दी वायदा में भी हमने उछाल आते हुए देखा है, क्योंकि पिछले हफ्ते ऐसा था कि एक उछाल हमें पूरे ही कॉम्प्लेक्स में दिखाई देगा, लेकिन हल्दी ज़्यादा सस्टेन नहीं हो पाई। जो प्राइसेस हैं वो 8,400 के ऊपर जाते हुए दिखी थी, आ, लेकिन उसके बाद दोबारा हमें एक नरमी का माहौल देखने मिला है और जो क्लोजिंग दी गई है प्राइजेस की वो इतनी बढ़िया नहीं थी। तो ऐसा लगता है कि आने वाले हफ्ते में कमज़ोरी का रुख दिखाई दे सकता है, जहां पर जो रेंज है वो 8,400 से लेकर 8,150 की होगी हल्दी वायदा में।
और इनिशियली एक गिरावट का रुख देखने मिल सकता है। वहीं पर अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की बात करूँ तो निचले स्तरों से हमने एक रिकवरी आते हुए देखी है और 6100 के ऊपर की क्लोजिंग देखी गई है जून वायदा में ग्वार सीड के। ऐसा लगता है ये जो रिकवरी है ये और ज़्यादा आगे बढ़त दिखा सकती है। प्राइजेस 6350 तक के दाम हमें आने वाले एक हफ्ते में देखने मिलेंगे, ऐसा लग रहा है। उसी प्रकार ग्वार गम में भी हमने 12000 के ऊपर के स्तर देखे, उसके बाद 11800 की क्लोजिंग देखी गई है, लेकिन ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में 12300 तक के लेवल दोबारा देखने मिल सकते हैं। तो दोनों में ही ग्वार सीड और ग्वार गम में एज ऑफ now मुझे लगता है कि तेज़ी का एक बायस होना चाहिए और बाय ऑन डिप यानी जो निचले स्तरों के आसपास ख़रीदारी की जानी चाहिए वो एक फ़ायदे का सौदा हो सकता है। वहीं अगर एमसीएक्स कॉटन की बात करूँ तो अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का जो एक पोजिशनल लक्ष्य डिस्कस हो रहा था पिछले दो या तीन हफ्तों से, छियालीस हज़ार से लगभग मैंने अड़तालीस हज़ार पाँच सौ की बात कही थी, वो हमें क्लोजिंग बेसिस हासिल होता हुआ दिखा। इनफैक्ट हमने देखा कि forty nine thousand two hundred के ऊपर के भी दाम देखने मिले थे, लेकिन जो क्लोजिंग दी गई है हफ्ते की वो इतनी खास नहीं है, यानी ऊपरी स्तरों से हमने करीबन डेढ़ फीसदी की करेक्शन देखी है। हालांकि पूरे हफ्ते की अगर बात करें तो काफ़ी शानदार तेज़ी के साथ क्लोजिंग मिली है। आने वाले कुछ दिनों में ऐसा लगता है कि एक साइडवेज सा कारोबार हो सकता है, यानी एक दायरे में कारोबार हो सकता है। ये दायरा सैंतालीस हज़ार आठ सौ से लेकर उनतालीस हज़ार चार सौ का होगा। यहाँ पर मैं थोड़ी बहुत कॉशन की एडवाइस देना चाहूँगा कि अगर ख़रीदारी या फ्रेश ट्रेड नहीं भी किया जाए तो भी सही रहेगा, क्योंकि दाम काफ़ी बढ़ चुके हैं और काफ़ी हद तक पिछले काफ़ी महीनों से चवालीस हज़ार, फिर छियालीस हज़ार दो सौ और उसके बाद अड़तालीस हज़ार पाँच सौ जो तीन बड़े हमारे पोजिशनल टारगेट थे तीनों ही अचीव होते हुए दिखे हैं। तो यहाँ पर मैं कहूँगा कि अगर बाज़ार से फ़िलहाल कुछ देर तक दूर रहा जाए तो भी सही डिसीजन हो सकता है। वहीं पर कॉटन सीड oil केक या बिनौला खल में हमने देखा कि निचले स्तरों पे तो हमने बाइंग डेफिनेटली आते हुए देखी है, तीन हज़ार के ऊपर के स्तर भी देखे गए हैं, लेकिन क्लोजिंग जो है जून वायदा में उनतीस सौ दस से पंद्रह के बीच की मिली है। आने वाले दिनों में अड़तालीस हज़ार माफ़ कीजिएगा, अट्ठाईस सौ पचास का एक स्तर होगा जो एक सपोर्ट की तरह लिया जा सकता है और दोबारा जो price है वो तीन हज़ार एक सौ तक जाने की कोशिश ज़रूर करेगी। तो निचले स्तरों पे बाइंग ऑन डिप किया जा सकता है। हालांकि एक सीमित अपसाइड या लिमिटेड अपसाइड मूव हमें देखने मिलेगा। वहीं पर अगर मैं मेंथा oil की बात करूं तो जो 1070 से एक मूव एक्सपेक्टेड था एक ग्यारह सौ चालीस का, वो हमें आते हुए दिखा है। आने वाले दिनों में एक हज़ार एक सौ के ऊपर ही जो दाम है वो सस्टेन करेंगे, ऐसा मेरा मानना है। और अपसाइड में जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो 1160 का लेके चला जा सकता है। तो यहाँ पर भी तेज़ी के आसार दिखाई दे रहे हैं। अगर मैं आने वाले कुछ दिनों में टॉप पिक्स की बात करूँ तो मेरा मानना है जीरे में तेज़ी का ध्यान रख के चला जा सकता है। वहीं पर साथ ही साथ ग्वार गम में एक बार तेज़ी के आसार हमें दिखाई दे सकते हैं।
कैस्टर सीड में अगर हम देखें तो काफ़ी दिनों से एक दायरे का कारोबार हमें दिखाई दे रहा है, जहां पर जो दायरा है 7100 से लेकर 7600 का है। जैसे मैं पहले ही भी कह चुका हूं, मुझे 7600 से 700 के ऊपर ज़्यादा टिकाऊ तेज़ी नहीं दिखती फ़िलहाल। तो शॉर्ट टर्म बेसिस ऐसा लगता है ये दायरा अब भी बना रहेगा और 7100 की तरफ दोबारा प्राइजेस जाकर वहाँ से दोबारा तेज़ी हो सकती है। तो एक सीमित दायरे में ट्रेड होगा। हालांकि मैं लंबी अवधि की अगर बात करूँ तो मुझे लगता है कि जब तक प्राइजेस 6800 से 900 के दाम होल्ड कर पा रही हैं तब तक तेज़ी बनी रहेगी, लेकिन लंबी अवधि में जहाँ पर हम 8000 के स्तर भी आने वाले आ, हो सकता है एक महीने में देख पाएँ। लेकिन वेरी शॉर्ट टर्म बेसिस यानी एक से दो हफ्तों की बात करें तो मेरा मानना है कि 7100 से 7600 का एक दायरा बना रहेगा और इसी दायरे में आ, हम ट्रेड कर सकते हैं। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर agri commodities है उनमें आने वाले दिनों में आ, क्या रुझान रहेगा। धन्यवाद।